हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने लीगल चैनल soch Par Prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपसे 498A के jurisdiction पर बात करने वाला हूं। यानी कि दोस्तों आपने देखा होगा कि अधिकतर 498A के मामले जो लड़की है वो या तो अपने मायके से करवाती है और या फिर अपने किसी रिश्तेदार के यहाँ से करवाती है और कई बार तो बहुत दूर दूर की सिटी से भी करवा देती है। यानी jurisdiction के बेस पर भी इसका मिसयूज होता है। और कई बार दोस्तों जब आप क्वेश्चन के लिए जाते हैं तो आप इस चीज़ को ग्राउंड भी बनाते हैं, क्योंकि जनरली जो कानून है वो ये है कि जहां पर क्रिमिनल ऑफेंस घटित हुआ है, क्रिमिनल एक्ट हुआ है, उस jurisdiction में ही आप उस मामले को दायर कर सकते हैं। तो अब कई बार होता है कि ससुराल लड़की की बैंगलोर में है, सारी घटनाएं उसने बैंगलोर की दिखाई है, लेकिन जो FIR है वो जाके दिल्ली में दर्ज करा दी। तो इस तरह के मामलों में कई बार जब लड़के की तरफ से क्वेश्चनिंग में जाते हैं तो इस चीज़ को आधार बनाया जाता है कि भाई ये तो रद्द होनी चाहिए क्योंकि इसका jurisdiction बैंगलोर बनता है, दिल्ली नहीं बनता है। तो इस मामले पर दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट फैसला मैं आपको बताने वाला हूँ। माननीय supreme court का इस पर एक जजमेंट आया था, उस जजमेंट में कैसे चीज़ों को देखा गया था वही आज के इस वीडियो में बताऊंगा। और दोस्तों आपसे कहना चाहूँगा कि फटाफट चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दें, क्योंकि इस प्रकार की लीगल इन्फॉर्मेशन मैं आपके लिए लेकर के आता रहता हूँ। दोस्तों ये जो मामला था ना, ये इलाहाबाद हाईकोर्ट का मामला था इनिशियली, और इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के विरुद्ध जो अपील थी वो माननीय supreme court में आई थी। दोस्तों इस वीडियो में मैं जजमेंट पर नहीं जा रहा हूँ, मैं लॉ पॉइंट पे आ रहा हूँ कि वास्तव में लॉ पॉइंट क्या था इसमें। देखिए, इलाहाबाद हाईकोर्ट ने यह माना था कि 498A एक जारी रहने वाला अपराध नहीं है, इसलिए इसको वैवाहिक घर के जो क्षेत्राधिकार है, जो jurisdiction है, उसके बाहर दर्ज और इसकी जांच नहीं की जा सकती है। यह कहकर हाईकोर्ट ने ट्रायल कोर्ट के द्वारा अभियुक्तों के खिलाफ मुकदमे के संज्ञान को रद्द कर दिया था। फिर दोस्तों ये जो मामला था ये माननीय supreme court में आया और माननीय supreme court की दो जजों की पीठ के द्वारा इस मामले को तीन जजों की पीठ को रेफर किया गया। अब मुख्य न्यायाधीश की अध्यक्षता वाली तीन जजों की विरहित पीठ के द्वारा इस पर निर्णय लिया गया। इसमें सवाल यह था कि धारा 498A के तहत दहेज प्रताड़ना का केस वैवाहिक घर के क्षेत्राधिकार के बाहर जांच और पंजीकृत किया जा सकता है या नहीं। सात वर्षों के बाद इस पर फैसला दिया गया और तीन जजों की विरहित पीठ के द्वारा यह कहा गया कि जो महिला है वो 498A के तहत अपने पिता के घर से भी 498A का मामला दर्ज करा सकती है, या जहां वो रह रही है वहां से भी वो दर्ज करा सकती है। और धारा 179 सीआरपीसी के तहत कोर्ट इस पर संज्ञान भी ले सकती है, क्योंकि कोर्ट ने यहां पर उन महिलाओं के पॉइंट ऑफ व्यू से देखा है जो वास्तव में प्रताड़ित होती हैं, क्योंकि ऐसे में क्या होता है कि उन्हें पति के घर से निकाल दिया गया है, अब पिता के घर पर भी वो रह रही हैं, वो भावनात्मक रूप से भी टूटी हुई हैं, फाइनेंशियली भी टूटी हुई हैं, तो उनको ये सपोर्ट दिया गया। हालांकि इसका दूसरा एंगल यह है कि 498A का जिस तरह से मिसयूज हो रहा है, स्पेशली jurisdiction के बेस पे, मेरे पास खुद ऐसे मामले हैं जहां पर लड़की दिल्ली में रहती है, लड़का उड़ीसा में रहता है, लेकिन लड़के को परेशान करने के लिए केस जो है वो जम्मू में डाला गया है। जम्मू में किसी रिश्तेदार के यहाँ पे अपना रेंट एग्रीमेंट बना करके दिखा दिया गया कि मैं जम्मू में रह रही हूँ और जम्मू में केस डाल दिया गया। अब जो लड़का है उसको उड़ीसा से जम्मू जाना पड़ेगा। तो इस तरह के एक नहीं काफ़ी सारे केसेज हैं जहां पर ज़बरदस्ती jurisdiction क्रिएट की गई है। तो ये दोस्तों मैं उन मामलों की बात कर रहा हूँ जहाँ पे 498A का मिसयूज किया जाता है। तो यहाँ पे लड़के के लिए बहुत परेशानी हो जाती है, उसको दो दो हज़ार किलोमीटर दूर से ट्रैवल करके आना पड़ता है। तो दोस्तों हर सिक्के के दो पहलू होते हैं। पहला पहलू तो ये है कि ठीक है, उन महिलाओं को परेशानी ना हो जिनके पास अब कोई सपोर्ट नहीं रह गया, अपने पति के घर से वो निकाली जा चुकी हैं। लेकिन साथ ही जहाँ पे इसके मिसयूज के मामले हैं वहाँ पर जो पति पक्ष है वो इससे बहुत ज़्यादा प्रताड़ित है, क्योंकि अपने पूरे घर वालों के साथ इतना दूर से बार बार डेट पर आना किसी के लिए भी प्रैक्टिकल नहीं है। लेकिन दोस्तों वास्तविकता यह है कि आज के समय में जो महिला है वो इस गाइडलाइन के अकॉर्डिंग अपने पिता के घर से या अपने किसी रिलेटिव के घर से भी पति पक्ष पर 498A दर्ज करा सकती है। तो दोस्तों ये इन्फॉर्मेशन मैं आपको देना चाहता था क्योंकि कई लोग अपने दिमाग में सेट कर लेते हैं कि हम क्वैशिंग में जाएंगे और इस आधार पर क्वैशिंग हो जाएगी, लेकिन हो नहीं पाती है। उसका कारण यह है क्योंकि यहाँ पर माननीय supreme court की एक गाइडलाइन है और समय समय पर इस प्रकार की गाइडलाइंस आती रहती हैं, तब्दीलियाँ होती रहती हैं। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में नई लीगल जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूँ। तब तक के लिए good bye and thank you for watching. Take care.